Hello everybody, welcome to cook with Kinnari. मेरे किचन में आपका स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ winter special very very healthy tasty and crunchy coconut chikki की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में बन जाती है। और मेरी इस वीडियो के देखने के बाद आप कोई भी चिक्की बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बस आपको मेरी बताई हुई थोड़ी सी टिप्स फॉलो करनी होगी। तो ऐसी crunchy tasty and yummy coconut chikki बनाने के लिए मेरी वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। और अब तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। और मेरी वीडियो अगर आपको देखना पसंद है तो प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर से शेयर करें। तो चलिए फटाफट कोकोनट चिक्की बनाना स्टार्ट करते हैं। कोकोनट चिक्की बनाने के लिए बहुत ही कम सामग्री चाहिए। यहाँ मैंने लगभग 200 ग्राम जितना कोल्हापुरी गुड़ लिया है, दो टेबलस्पून जितना मैंने घी लिया है, लगभग 200 ग्राम जितना मैंने ग्रेटेड ड्राई कोकोनट लिया है, मतलब कि सूखे नारियल का ये जो खमन आता है कद्दूकस किया हुआ वो लिया है मैंने। और ये रेडीमेड है, आप चाहे तो सूखे नारियल को घर पे भी ग्रेट करके ले सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। गैस ऑन करके कढ़ाई में मैंने गुड़ और घी दोनों साथ में ले लिया है। अब लो मीडियम फ्लेम पे इसे लगातार ऐसे चलाते रहेंगे जब तक कि हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। ये देखिए, लगातार चलाते हुए गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। लेकिन अभी चाशनी हुई नहीं है, अभी और पक्की चाशनी बनानी है। लगभग डार्क ब्राउन जैसा कलर आ जाए तब तक इसे चलाते रहना है। फिर बाद में चाशनी को हम चेक कर लेंगे। फ़िलहाल तो हम लगातार इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, लगातार चलाते हुए काफ़ी कलर चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं चाशनी का। बस एक से दो मिनट तक और पकाना है। ये देखिए, लगातार चलाते हुए काफ़ी गहरा कलर आ गया है, आप देख सकते हैं चाशनी का। अब इसे चेक कर लेते हैं। गैस की फ्लेम अभी लो रखेंगे। ये देखिए, बहुत ही इजी तरीका है चेक करने का कि चाशनी हमारी परफेक्ट हुई है कि नहीं। ये देखिए, ऐसे फट से टूट जानी चाहिए, आप देख सकते हैं, मतलब कि चाशनी हमारी परफेक्ट बनके रेडी है। तो गैस को बंद कर लेंगे अभी।
तो गैस को बंद कर लिया मैंने। अब जो ग्रेटेड कोकोनट हमने साइड पे रखा था वो डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ एक बात खास याद रखनी है फ्रेंड्स कि गैस बंद करने के बाद ही ये प्रोसेस करनी है। अगर गैस चालू रखेंगे और ऐसे ऐड करेंगे कोकोनट तो दोनों जल सकते हैं। तो गैस बंद करने के बाद ही इसे अच्छे से मिक्स कर ले। चिक्की को डायरेक्ट प्लेटफॉर्म पे ही बेलेंगे। तो मैंने प्लेटफॉर्म पे घी थोड़ा सा ग्रीस करके रख दिया है। सारा मिक्सचर ऐसे प्लेटफॉर्म पे हम रख देंगे। बेलन पे भी मैंने घी थोड़ा सा लगा लिया है। अब इसे हल्के हाथों से बेलना है, ये देखिए, क्योंकि मिक्सचर काफ़ी गर्म है तो बिल्कुल भी इसे जोर लगा के नहीं बेलना है, हल्के हाथों से पहले बेलेंगे। ये देखिए, अपने आप ही ऐसे स्प्रेड होता जाएगा। ये देखिए, मैंने थोड़ी सी बेल ली है, अब इसे पलट देंगे। पलटने से क्या होता है कि चिक्की हम फटाफट बेल सकते हैं। ये देखिए, और थोड़ा प्रेस करके भी बेल सकते हैं। तो आपको जितनी पतली रखनी हो उतनी रख सकते हैं, या फिर मोटी भी रख सकते हैं थोड़ी सी। तो ऐसे केयरफुली बेल लेंगे। ये देखिए, मैंने चिक्की को अच्छे से बेल लिया है। अब पिज़्ज़ा कटर से इसके कट लगा लेंगे। यहाँ मैं डायमंड शेप दे रही हूँ, आप जो भी शेप रखना चाहे वो रख सकते हैं अपने पसंद के। ये देखिए, मैंने अच्छे से कट लगा लिए हैं और हमारी चिक्की बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर भी आ गई है, आप देख सकते हैं अच्छे से। और ये देखिए कितनी इजीली टूट रही है, आप ये भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसके पीस भी इजीली कर सकते हैं, ये देखिए। और कितनी क्रंची और कितनी टेम्पटिंग दिख रही है और शाइन भी बहुत ही अच्छी आई है, ये भी आप देख सकते हैं। तो इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मार्केट से भी कई गुना ज़्यादा शुद्ध, healthy, tasty and crunchy coconut chikki बनकर बिल्कुल रेडी है।
और मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि मेरी इस वीडियो के देखने के बाद आप कोई भी चिक्की घर पर आसानी से बना पाएंगे। तो इस विंटर पे आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और आप इसे आराम से 10 से 15 दिन तक कोई भी एयरटाइट कंटेनर में रख सकते हैं। तो मेरी वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फिर अगली रेसिपी में, तब तक के लिए नमस्कार। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।